नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Vishwamitra Online Education में। आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल भोपाल द्वारा आयोजित पटवारी चयन परीक्षा के लिए सामान्य विज्ञान पर आधारित वस्तुनिष्ठ प्रश्न। वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के भाग एक से लेकर तीन तक के वीडियो हमने पहले ही हमारे चैनल पर अपलोड कर दिए हैं, जिसे आप चाहें तो हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक करें ताकि जैसे ही हम कोई सा नया वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण विटामिन ए की कमी से नहीं पाया जाता? रतौंधी, रूखी सूखी त्वचा, आंखों का शुष्कन या फिर मसूड़ों से खून बहना। कौन सा ऐसा लक्षण है जो विटामिन ए की कमी से नहीं होता है? रतौंधी, रूखी सूखी त्वचा, आंखों का शुष्कन और मसूड़ों से खून बहना। तो इसका जो सही आंसर है वो है रूखी सूखी त्वचा। यह विटामिन ए की कमी के कारण का लक्षण नहीं है। जीवन में वृद्धि तथा संतुलन बनाए रखने के लिए अनिवार्य अमीनो अम्लों की संख्या होगी आठ, चार, दो या एक। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन है आठ। आठ इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, खाद्य के मुख्य घटक कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन तथा खनिज हैं। इन्हें निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? निर्भर खाद्य, अधिकतर पौधों द्वारा निर्मित खाद्य, पोषक तत्व या कच्चे खाद्य पदार्थ। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, पोषक तत्व। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन तथा खनिज जो हैं इन्हें पोषक तत्व कहा जाता है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। निम्न में से किस अणु के एक ग्राम से सर्वाधिक एटीपी का निर्माण होता है? निम्न में से किसके एक ग्राम अणु से सर्वाधिक एटीपी का निर्माण होता है? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा या सभी में समान मात्रा में। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, वसा। वसा के अणु के एक ग्राम से अधिक सर्वाधिक एटीपी का निर्माण होता है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। कौन सा अम्ल प्रोटीन अणु का निर्माण खंडक है? वसा अम्ल, एमिनो अम्ल, फार्मिक अम्ल या एसिटिक अम्ल। तो इसका जो आंसर है वो है एमिनो अम्ल। एमिनो अम्ल प्रोटीन अणु का निर्माण घटक होता है। नीचे दिए गए विटामिन में से कौन सी दो विटामिन डीएनए के संश्लेषण में कार्य के लिए आवश्यक होती हैं? नीचे दिए हुए विटामिन में से कौन से दो विटामिन हैं जो डीएनए के संश्लेषण के कार्य के लिए आवश्यक होती हैं? विटामिन बी बारह एवं फोलिक अम्ल, विटामिन बी बारह एवं नियासिन, विटामिन बी बारह एवं एस्कॉर्बिक अम्ल, या फिर विटामिन बी बारह एवं पेंटोथेनिक अम्ल। तो इसका जो सही आंसर है वो है विटामिन बी बारह एवं फोलिक अम्ल, जो कि डीएनए संश्लेषण के कार्य के लिए आवश्यक होती है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। साइनोकोबालामिन निम्न में से किसका रासायनिक नाम है? Vitamin B one, vitamin B two, vitamin B six या विटामिन बी ट्वेल्व। तो ये जो नाम है, रासायनिक नाम है, ये विटामिन बी बारह का नाम है। निम्न में से कौन सा कारक फसल चक्र में फसलों को चुनने में शामिल नहीं है? जल का उपलब्ध होना, फसलों की अवधि, मृदा के प्रकार या जलवायु। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी जलवायु। जलवायु जो है वो फसल चक्र में फसलों को चुनने में शामिल नहीं है। अगला प्रश्न है, उस कार्बोहाइड्रेट का चयन कीजिए जो रूमिनेंट द्वारा पच सकता है पर मानव द्वारा नहीं। इक्षु शर्करा, सेल्यूलोज, मंड या ग्लाइकोजन। तो इसका जो सही आंसर है वो है सेल्यूलोज। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। प्रोटीन का आकार कौन निर्धारित करता है? प्रोटीन का आकार निम्न में से कौन निर्धारित करता है? प्रोटीन में अमीनो अम्ल का अनुक्रम, कोशिका में प्रोटीन का कार्य, कोशिका में वह स्थान जहां यह एकत्रित किया जाता है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है प्रोटीन में अमीनो अम्ल का अनुक्रम। यह प्रोटीन का आकार निर्धारित करता है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, शरीर में वसा को जमा करने के लिए उच्च प्रवृत्ति के साथ अक्सर नाशपाती के आकार का उच्च निकाय वसा निम्न में से किसके रूप में जाना जाता है? एंडोमार्फ, एक्टोमार्फ, मीसोमार्फ या कीटोमार्फ। तो इसका जो सही आंसर है वो है एंडोमार्फ। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। वह पद कौन सा है जो एंजाइम के सक्रिय स्थल के आकार एवं अवस्तर के बंधक स्थल के आकार के बीच के संबंध का अच्छी तरह से विवरण करता है? पूरक, संपूरक, मजबूत या उदासीन। तो इसका जो सही आंसर है वो है पूरक। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। एंजाइम मुख्य रूप से निम्न में से किससे बने होते हैं? प्रोटीन से, कार्बोहाइड्रेट से, न्यूक्लियस अम्ल से या स्टेरॉइड से। तो एंजाइम जो होते हैं वो मुख्य रूप से प्रोटीनों से बने होते हैं। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा।
प्रथम प्रतिबंधक एंजाइम जिसे अलग किया गया था निम्न में से कौन सा है? Eco R I, Hind two, Alu one या बैम एच आई। तो इसका जो सही आंसर है वो है हिंद टू। यकृत की उचित क्रियाशीलता एवं रक्त के आलंबन हेतु अत्यावश्यक विटामिन निम्न में से कौन सा है? Vitamin E, vitamin A, vitamin B बारह या विटामिन के। तो यकृत की उचित क्रियाशीलता एवं रक्त के आलंबन हेतु अत्यावश्यक विटामिन जो है वो है आपका विटामिन के। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, विटामिन के। भूमि में जल के रिसाव द्वारा भौमजल फिर से प्राप्त होता है, इस प्रक्रिया को कहते हैं निस्पंदन, अंतस्यंदन, जलभृत या प्रस्वेदन। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी अंतस्यंदन। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, शरीर के बाहर निर्मुक्त बाह्य एंजाइमों द्वारा पाचन जिस पोषक में सम्मिलित है उसका प्रयोग निम्न में से किसके द्वारा किया जाता है? सहजीवी, परजीवी, मृतजीवी या सहभोजी। तो इसका जो सही आंसर है वो है मृतजीवी। शरीर के बाहर निर्मुक्त बाह्य एंजाइमों द्वारा पाचन जिस पोषक में सम्मिलित होता है उसका प्रयोग निम्न में से मृतजीवी द्वारा किया जाता है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि जैसे ही हम कोई सा नया वीडियो अपने चैनल पर डालें तो उसका नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। धन्यवाद।